Hello friends, welcome to back my channel. तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं periodic table की। किसकी? periodic table की। तो आज की वीडियो बहुत ही खास और बिल्कुल इजी होने वाली है, बिल्कुल ईजिली आपको समझ में आने वाला है। जैसे कि नाइन, टेंथ और ट्वेल्थ और बाकी बीएससी के स्टूडेंट को भी ये periodic table है वो लर्न होनी चाहिए, क्योंकि इसी से ही हमारी केमिस्ट्री सोल्व होती है। तो चलिए आज बात करते हैं बिल्कुल इजी वे की। तो आज की मैं इस वीडियो में ऐसी ट्रिक बताने वाली हूँ, इतनी आसान कि ओनली फाइव मिनट में आपको पूरी periodic table लर्न हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं एस ब्लॉक के एलिमेंट्स की। एलिमेंट्स, ऐसे तो हम इतने सारे एलिमेंट्स याद नहीं रख सकते, तो एक इजी ट्रिक मैं आपको बताने वाली हूँ जो आप कभी नहीं भूल पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट और सेकंड रो की ट्रिक देखते हैं एस ब्लॉक के तत्व की। जैसे ये hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium और सीजियम। अब बात करते हैं इनकी ट्रिक की, हमको याद कैसे होएगा ये बिल्कुल इजी वे में। जैसे है ली ना को रब से फरियाद, क्या है? है ली ना को रब से फरियाद। ऐसे ही नेक्स्ट रो की, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, क्या है? बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। ये दोनों हो गई, बहुत ईजी है, एक बार के में आपको लर्न हो जाएगी और लर्न होने के बाद आप इसे कभी नहीं भूल पाओगे। अब बात आती है पी ब्लॉक के एलिमेंट्स। इसकी ट्रिक है बैंगन आलू गाजर इन थैली, क्या है? बैंगन आलू गाजर इन थैली। नेक्स्ट है कहे सीता जी सुनो प्रभु, क्या है? कहे सीता जी सुनो प्रभु। बात आती है नेक्स्ट की, नाना पाटेकर असरानी सब बीमार, क्या है? नाना पाटेकर असरानी सब बीमार। अब इसे नेक्स्ट रो की बात आती है ओल्ड स्टाइल से टी पो, क्या है? ओल्ड स्टाइल से टी पो। अब नेक्स्ट रो की बात आती है फिर कल बाहर आएगा ऑटो, क्या है? फिर कल बाहर आएगा ऑटो। अब लास्ट रो की बात आती है इसमें हीना नीना और करीना एक्सरे रंगीन, क्या है? हीना नीना और करीना एक्सरे रंगीन। अभी यहाँ पे पी ब्लॉक के एलिमेंट जो हो गए कंप्लीट हो गए इनकी ट्रिक। बहुत ईजी है, वीडियो को लास्ट तक देखे बिना स्किप किए। अब बात आती है डी ब्लॉक के एलिमेंट्स, क्या आता है? डी ब्लॉक के एलिमेंट्स।
तो बात कर लेते हैं इस वाली रो की, इसकी क्या ट्रिक होगी। Science teacher Vinita Kumari madam Fevicol नहीं छूटेगा जनाब। क्या है? Science teacher Vinita Kumari madam Fevicol नहीं छूटेगा जनाब। अब नेक्स्ट रो की बात कर लेते हैं। यारी जरा निभाना मौत तक, राह में रुकावट पड़े आगे कूद जा। क्या है? यारी जरा निभाना मौत तक, राह में रुकावट पड़े आगे कूद जा। अब नेक्स्ट रो की बात करते हैं। नेक्स्ट रो में क्या है? ला हफ्ता वरना रे उससे इधर पिटाई और होगी। क्या है? ला हफ्ता वरना रे उससे इधर पिटाई और होगी। तो फ्रेंड्स, इतनी इजी ट्रिक जो जो आपको एक बार समझते ही और सुनते लर्न हो जाएगी। मैं गारंटी लेती हूँ आपको पाँच मिनट में ये टेबल लर्न हो जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching my video. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।